इलेवेंथ क्लास के जितने भी स्टूडेंट हैं एक बार इस वीडियो को जरूर देखें। इस वीडियो में आपको हिंदी सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट की वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel MS Education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नीचे यहाँ पे गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश को आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे गए उनका आंसर आपको देने हैं। ये टोटल पाँच नंबर का रहेगा। तो वीडियो को पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके इस पैसेज को यानी कि गद्यांश को आराम से आप पढ़ सकते हैं। इससे रिलेटेड पहला क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का सर्वाधिक उचित शीर्षक क्या हो सकता है? तो इसका राइट आंसर है हिंदी की दुनिया। क्या ऑप्शन राइट। क्वेश्चन टू, पश्चिमी दुनिया के लोगों को क्या अफसोस हो रहा है? तो इसका राइट आंसर है वे अपने बच्चों को अपनी भाषा नहीं सिखा सके। खै ऑप्शन इसका राइट है। क्वेश्चन थ्री, हिंदी की तुलना बरगद के पेड़ से क्यों की गई है? तो इसमें पहला ऑप्शन है उसकी अनेक जड़ें होती हैं जिससे वह मजबूत बनता है, ये ऑप्शन सही है। दूसरा इसमें ऑप्शन देखिए, उसकी प्रत्येक जड़ से नया वृक्ष बनता है, ये ऑप्शन भी अपना सही है। थर्ड ऑप्शन है हिंदी भी बरगद की भांति अनेक रूपों में विश्व के अन्य देशों में विकसित हो रही है। तो इसमें जो सभी ऑप्शन है अपने क्या होगा राइट, यानी कि गह ऑप्शन उपयुक्त सभी। क्वेश्चन फोर, हिंदी का विकास मुख्यतः किन देशों में हुआ है? तो इसमें देखिए कैरेबियन देशों में, गल्फ देशों में और एशिया के देशों में। तो इसमें ऑप्शन राइट हो जाएगा अपना उपयुक्त सभी, गह ऑप्शन राइट। क्वेश्चन फाइव, हिंदी भाषा से संबंधित चिंताओं का निदान करने के लिए क्या किया गया है? तो विश्व हिंदी सम्मेलनों का आयोजन, क्या ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, आरोह भाग एक काव्य खंड पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसमें एक एक नंबर के तीन जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, टोटल तीन नंबर। फर्स्ट क्वेश्चन, कबीर किसके उपासक थे? तो इसका राइट आंसर है निर्गुण ईश्वर के, गया ऑप्शन राइट। क्वेश्चन टू, मीरा जगत में क्या देखकर प्रसन्न होती है? प्रभु भक्ति को, ख ऑप्शन राइट। क्वेश्चन थ्री, किस कवि को कविता का गांधी कहा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भवानी प्रसाद मिश्र को, गया ऑप्शन राइट। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, आरोह भाग एक गदखंड पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए गदखंड से जो है प्रश्न पूछे गए हैं, एक एक नंबर के दो प्रश्न पूछे गए हैं, टोटल दो नंबर। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, नमक का दरोगा पाठ की विधा क्या है? तो ये क्या है कि कहानी है, गया ऑप्शन राइट। सेकंड क्वेश्चन, काम करने से आता है नसीहतों से नहीं, यह कथन किसका है? तो ये है नसीरुद्दीन का, गया ऑप्शन राइट। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, अभिव्यक्ति एवं माध्यम पाठ्यपुस्तक पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें एक एक नंबर के दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, किसे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा गया है? तो इसका राइट आंसर है पत्र जो पत्रकारिता को, क्या ऑप्शन राइट।
क्वेश्चन टू, डेडलाइन से अभिप्राय है, ये वर्ड आपने जरूर सुना होगा, डेडलाइन यानी कि समय सीमा। कोई भी जैसे हम काम के लिए टाइम देते हैं कि इस टाइम दिन से पहले आपका जो है काम पूरा हो जाना चाहिए, जिसको हम डेडलाइन बोलते हैं। क्वेश्चन फाइव, व्याकरण पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे एक एक नंबर के तीन जो है व्याकरण आधारित प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न इसमें फर्स्ट क्वेश्चन, दिगंबर का संधि विच्छेद कीजिए। तो इसका संधि विच्छेद बनेगा दिक प्लस अंबर, कह के जो नीचे हलंत आएगा याद रखना। और ये कौन सी संधि है? व्यंजन संधि। सेकंड क्वेश्चन, स्वर संधि के कितने भेद हैं? तो स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? पांच। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, देव प्लस इंद्र की संधि क्या बनेगी? तो इसकी बनेगी देवेंद्र, घ ऑप्शन राइट होगा। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है एक की जो है संधि विच्छेद क्या होगी और कौन सी संधि है, यानी कि कमेंट सेक्शन में आपको जो है इसकी संधि बतानी है, कौन सी संधि है और इसका संधि विच्छेद भी करना है, यानी किस किस से मिलकर ये बना है। जरूर कमेंट सेक्शन में आंसर बताएं। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर संबंधित प्रश्नों के उचित उत्तर दीजिए। ये आपका टोटल पाँच नंबर का रहेगा। तो यहाँ पे आप जो है इसको पढ़ सकते हैं, जो मीरा अपना जो है मीराबाई का जो है ये पद है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, मीरा कृष्ण की भक्ति में लीन होकर क्या करने लगी थी? तो इसका आंसर है, मीरा कृष्ण की भक्ति में लीन होकर पैरों में घुंघरू बांधकर नाचती गाती और भजन करती थी। सेकंड क्वेश्चन, लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं? तो इसका आंसर है, मीरा कृष्ण भक्ति में अपनी सुध बुध खो बैठी है, उन्हें किसी परंपरा या मर्यादा का ध्यान नहीं है। क्वेश्चन थ्री, पद्यांश में के रचयिता का नाम। तो पद्यांश के रचयिता कौन है? मीराबाई। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, मीरा कृष्ण की उपासना किस रूप में करती है? पति के रूप में। क्वेश्चन फाइव, मीरा के लिए विष का प्याला किसने भेजा? राणा ने। अब इसी के अथवा में देखिए क्वेश्चन दिया गया, अथवा का मतलब क्या है कि या तो आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स करना है या फिर क्वेश्चन नंबर सेवन के दो पार्ट दिए गए हैं क और ख, या फिर आपको ये दोनों करने हैं। या तो आप क्वेश्चन नंबर सिक्स कीजिए, छठा क्वेश्चन कीजिए, या फिर जो क्वेश्चन नंबर सेवन है इसके क और ख दोनों पार्ट कीजिए। क आपका तीन नंबर का है, ख आपका दो नंबर का है, और जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है ये आपका पाँच नंबर का है। तो आपको जो भी ठीक लगे वो आप कर सकते हैं। अगर आप सिक्स करना चाहें तो छठा कर सकते हैं, या फिर सेवन्थ के आपको दोनों पार्ट करने होंगे। क्वेश्चन सेवन, आरोह भाग एक काव्यखंड पर आधारित निम्नलिखित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए अंकों के अनुसार उपयुक्त शब्दों में दीजिए। यहाँ पे तीन प्लस दो पाँच अंक, इसका मतलब क्या है कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है क वाला यह आपका तीन नंबर का है और नीचे जो है ख वाला ये आपका दो नंबर का है। तो क वाला को डिस्कस कर लेते हैं। कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके समर्थन में उन्होंने क्या तर्क दिए हैं? तो इसका आंसर है कबीर ने एक ही ईश्वर के समर्थन में अनेक तर्क दिए हैं जो निम्नलिखित हैं। पहला तर्क है, संसार में सब जगह एक ही वन व जल है, सभी में एक ही ईश्वरीय ज्योति है, एक ही मिट्टी से सभी बर्तनों का निर्माण होता है, एक ही परमात्मा का अस्तित्व सभी प्राणों में है, प्रत्येक कण में ईश्वर है, दुनिया के हर जीव में ईश्वर व्याप्त है।
इसी में ख का जो एक पार्ट देखिए, ख का क्वेश्चन ये आपका दो नंबर का है। घर की याद कविता में पिता के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं को उकेरा है? इसका आंसर है, लेखक के पिता की आयु बढ़ रही थी परंतु फिर भी उनमें ऊर्जा थी। वे इस उम्र में भी दौड़ लगा सकते हैं। वे खिलखिलाकर हंसते हैं। उनकी वाणी में बादलों जैसी गर्जना और काम में तूफान जैसी तेजी है। उनके सामने शेर या मौत भी आ जाए तो वे घबराते नहीं। कवि के पिता बड़े उदार हृदय, सरल, भोले, सहृदय और देशभक्त हैं। वे अपने परिवार से विशेष स्नेह रखते हैं। उन्हीं की प्रेरणा से ही कवि स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े। इस प्रकार कवि के पिता को बुढ़ापा छू भी नहीं पाया। अब यहाँ पे आपको जो है घर की याद जो कविता है, इसके कवि का नाम कवि का नाम आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं, इसकी कवि का क्या नाम है। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है, ये पाँच नंबर का है। तो यहाँ पे आप जो है गद्यांश दिया गया है इसको आप पढ़ सकते हैं। अब इसमें पहला देखिए प्रसंग की बात कर लेते हैं। तो प्रस्तुत पंक्तियाँ सत्यजीत द्वारा रचित पाठ अप्पू के ढाई साल से ली गई है। तो ये जो है पाठ जो है पाठ का नाम है क्या? अप्पू के ढाई साल, अप्पू के साथ ढाई साल, और इसके रचयिता कौन है? सत्यजीत। नहीं, अब इसकी व्याख्या की बात करते हैं। देखिए नीचे व्याख्या है इसकी। सत्यजीत राय को यह अंदाजा नहीं था कि फिल्म की शूटिंग आगे ढाई साल तक चलने वाली थी। इसी कारण ज्यों-ज्यों समय बीतता गया राय का डर बढ़ता गया। उनके मन में यह आशंका रहती थी कि कहीं इस बीच दोनों बच्चे अप्पू या दुर्गा उम्र में बड़े न दिखने लगे। यह बात फिल्म की कहानी को प्रभावित कर सकती थी। लेकिन यह सत्यजीत राय का सौभाग्य था कि वे बच्चे उतने नहीं बढ़े जितना उस उम्र में बच्चे बढ़ जाते हैं। इसके साथ ही इंदिरा का अभिनय करने वाली अस्सी वर्ष की वृद्धा चुन्नी बाला देवी भी जो है ढाई साल तक अभिनय करती रही। इस तरह पथेरी पांचाली फिल्म की शूटिंग करते हुए सत्यजीत राय को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ा। इसी के अथवा में एक और क्वेश्चन दिया गया। अथवा का मतलब क्या है कि या तो आपको क्वेश्चन नंबर एट करना है या नाइन। क्वेश्चन नंबर एट अगर आपको करना है तो उसमें एक ही पार्ट है, लेकिन क्वेश्चन नंबर जो नाइन है इसमें दो पार्ट दिए गए हैं, क और ख, तो दोनों करने पड़ेंगे। क आपका तीन नंबर का है और ख आपका दो नंबर का है। तो इसमें देखिए क्वेश्चन नाइन, आरोह भाग दो गदखंड पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए अंकों के अनुसार उपयुक्त शब्दों में दीजिए। तीन प्लस दो यानी कि पाँच अंक। तीन का मतलब है कि ऊपर वाला जो क्वेश्चन है ये आपका तीन नंबर का है, नीचे वाला दो नंबर का है। तो इसमें क्वेश्चन है क्या है, दरोगा का नमक का दरोगा कहानी में पंडित अलोपीदीन के व्यक्तित्व के कौन से दो पहलू यानी कि पक्ष उभर कर आते हैं? इसका उत्तर है, आंसर है, अलोपीदीन अपने क्षेत्र के नामी गिरामी सेठ थे। सभी लोग उनसे कर्ज लेते थे। उनको व्यक्ति उनको व्यक्तित्व एक शोषक महाजन का सा था, पर उन्होंने सत्यनिष्ठा की भी जो मान किया।
उन्हें धन पर अटूट विश्वास था। वे सही गलत दोनों ही तरीकों से धन कमाते थे। नमक का व्यापार इसी की मिसाल है। साथ ही वे कठिन घड़ी में धन को ही अपना एकमात्र हथियार मानते थे। धन के उपासक होते हुए भी उन्होंने वंशीधर की ईमानदारी का सम्मान किया। वे स्वयं उनके दरबार पर पहुंचे और उसे अपनी सारी जायदाद सौंपकर मैनेजर के स्थायी पद पर नियुक्त किया। इसी का ख पार्ट है, ये जो दो नंबर का रहेगा। भूलो की जगह दूसरा कुत्ता क्यों लाया गया, उसने फिल्म के किस दृश्य को पूरा किया? तो इसका देखिए उत्तर है, भूलो कुत्ते की मृत्यु हो गई थी, अतः उसके स्थान पर उसके जैसा दिखने वाला जो है कुत्ते को लाया गया। उसके द्वारा शूटिंग पूरी की गई। उस कुत्ते द्वारा गमले में फेंका गया भात का खाने का दृश्य था। यह दृश्य दूसरे कुत्ते के द्वारा जो है करवाया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, अभिव्यक्ति एवं माध्यम पाठ्य पुस्तक के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए, पहला है संचार किसे कहते हैं, इसका देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, संचार किसे कहते हैं, इसके महत्व पर प्रकाश डालिए, पांच नंबर का रहेगा। इसका उत्तर है संचार का अर्थ है विचारों, भावनाओं, सूचनाओं और संदेशों का एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक आदान प्रदान करना। यह प्रक्रिया मौखिक, लिखित, दृश्य या सांकेतिक रूप से हो सकती है। नेक्स्ट, अगर संचार का महत्व की बात करें, संचार के माध्यम से व्यक्ति या समूह को महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है जिससे निर्णय लेने में सहूलियत होती है। संचार समाज के विभिन्न वर्गों के बीच संपर्क स्थापित करता है और सामाजिक एकता को बढ़ावा देता है। संचार के माध्यम से शिक्षा और ज्ञान का ज्ञान का प्रसार होता है, जो समाज की प्रगति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। संचार व्यक्तिगत संबंधों को मजबूत करने और भावनात्मक संपर्क को बनाए रखने में सहायक होता है। प्रभावी संचार समस्याओं की पहचान करने और उनका समाधान में मदद करता है। इसी की ओर में देखिए अथवा में एक और क्वेश्चन दिया गया है, या तो आपको क्वेश्चन नंबर टेन करना है या फिर अगर आप क्वेश्चन नंबर इलेवन करना चाहें तो इलेवन के दो पार्ट हैं, क और ख। क पार्ट जो आपका तीन नंबर का है और ख आपका दो नंबर का है, तो जो भी आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हैं। क्वेश्चन इलेवन का फर्स्ट पार्ट है, जनसंचार किसे कहते हैं, इसकी विशेषताएं बताइए, तीन अंक का है ये। इसका आंसर है ऐसे साधन जिनकी सहायता से एक बड़ी जनसंख्या द्वारा सूचनाओं को पहुंचाया जाता है अथवा प्रदान किया जाता है, जनसंचार के माध्यम कहलाते हैं, जैसे टीवी, रेडियो, अखबार, मोबाइल, कंप्यूटर इत्यादि। इन माध्यमों को जनसंचार के आधुनिक माध्यम भी कहते हैं। जनसंचार के आधुनिक माध्यमों को तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है, प्रिंट मीडिया जिसको मुद्रित माध्यम बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया। इसी में क्या पार्ट है, किसी भी दैनिक अखबार में राजनीतिक खबरें ज़्यादा स्थान क्यों घेरती हैं, इस पर एक संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। ये दो नंबर का है। आंसर है इसका, किसी भी दैनिक दैनिक अखबार में राजनीतिक खबरें ज़्यादा स्थान घेरती है क्योंकि इस देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था के कारण राजनीतिक दलों की भरमार है। सत्ता में बैठे दल अपनी नीतियों का गुणगान करता है तो विपक्षी दल उनकी आलोचना करता है। आम जनता भी किसी न किसी दल से जुड़ी होती है। निष्पक्ष व्यक्ति भी दोनों की बातें सुनना और पढ़ना चाहता है, इसलिए पाठकों की रुचि के अनुसार खबरें छपती हैं।
क्वेश्चन ट्वेल्व, वितान भाग एक गद्यखंड के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के यहाँ पे उत्तर आपको देने हैं। ये जो क्वेश्चन है आपके दो प्लस दो यानी कि चार नंबर का है टोटल, यानी कि ऊपर वाला पार्ट का है ये भी दो नंबर का, नीचे वाला भी दो नंबर का। क्वेश्चन नंबर क्या है, लता मंगेशकर के गायन की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। इसका उत्तर है, लता मंगेशकर की आवाज़ में अद्भुत मधुरता और सशक्तता थी जो हर प्रकार के गीत के लिए उपयुक्त थी। लता मंगेशकर के गायन में हर शब्द और सुर स्पष्ट रूप से सुनाई देता था, जिससे उनके गायन सॉरी उनके गीत श्रोताओं के दिलों तक पहुंचते थे। उन्होंने शास्त्रीय संगीत, भजन, लोकगीत और फिल्मी गीतों में समान कुशलता से गायन किया, जो उनकी संगीत विविधता को दर्शाता है। इसी में एक है पार्ट है, चेजारों के साथ गांव समाज के व्यवहार में पहले की तुलना में आज क्या फ़र्क आया है, तो इसमें फ़र्क बताना है। तो इसका उत्तर है, जो लोग कुई खोदते हैं उन्हें चेजारो कहा जाता है। राजस्थान के गाँवों में चेजारों को विशेष स्थान प्राप्त था। कुई खोदने के पश्चात उन्हें गांव वालों द्वारा बहुत मान सम्मान दिया जाता था। कुई खोदने के पश्चात विशेष समारोह किया जाता था। वर्ष भर तक उन्हें प्रत्येक त्यौहार में कुछ न कुछ भेंट दी जाती थी। यहाँ तक कि फसल में उनका एक भाग भी निकाल कर दिया जाता था। आज यह सब नहीं है। अब चेजारों को मजदूरी देने, देने का चलन आरंभ हो गया है। मात्र मजदूरी देकर अपना काम करवा लिया जाता है। क्वेश्चन थर्टीन, गुण संधि किसे कहते हैं, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। ये दो नंबर का रहेगा। जब संधि करते समय ए या आ के बाद ई या बड़ी ई आ जाए तो ए बन जाता है। ए या आ के बाद उ या बड़ा उ आ जाए तो ओ बन जाता है। ए या आ के बाद री आ जाए तो अर बन जाता है। तो यह गुण संधि कहलाती है। जैसे पर प्लस उपकार परोपकार। क्वेश्चन फोर्टीन, नैतिक शिक्षा पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए अंकों के अनुसार उपयुक्त शब्दों में दीजिए। दो प्लस दो चार, यानी कि दोनों क्वेश्चन दो दो नंबर के हैं, ऊपर वाला भी दो का, नीचे वाला भी दो का। तो इसमें क्वेश्चन है, स्वाध्याय किसे कहते हैं? इसका आंसर है, वेद, उपन्यास तथा संत शास्त्रों को पढ़ना और उनके द्वारा प्रतिपादित विषय का चिंतन करना स्वाध्याय कहलाता है। इसमें सेकंड पार्ट एक है, अभ्यम किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है, अभ्यम का अर्थ होता है भय रहित। यद्यपि निर्भय का अर्थ भी भय रहित होना होता है, किंतु निर्भय में मनुष्य भय रहित स्वयं होता है, जबकि अभ्यम में मनुष्य को कोई अन्य भय रहित जो है भय रहित करता है। यहाँ तक वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। वीडियो के बीच में मैंने आपसे पूछा था एक एक का संधि विच्छेद क्या होगा और इसमें कौन सी संधि है, तो ज़रूर इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.